Hello friends and welcome back to my channel Masti mein padhai। आज के इस वीडियो में हम लोग चैप्टर टू theskeletalsystem को पढ़ेंगे, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। The human body is the most complex of all the organism present on this earth. तो बताया जा रहा है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म हमारे अर्थ पे पाए जाते हैं उन सभी में से जो सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, जिसमें समझने के लिए बहुत कुछ है, जो बहुत डीपली जाना जा सकता है, वो ह्यूमन बीइंग का बॉडी होता है। ह्यूमन बीइंग के बॉडी जो होता है वो नियरली 206 बोन्स से मिला बना हुआ होता है, ठीक है। उसके बाद आता है skeletal system, ठीक है, जिसमें ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो आधारित है। तो skeletal system हमारे बॉडी को एक सपोर्ट प्रोवाइड करता है, हमारे बॉडी को एक फ्रेमवर्क देता है, मतलब एक ढांचा देता है हमारे बोन्स की हेल्प से, और हमारे बॉडी में एक पर्टिकुलर शेप और एक डेफिनाइट शेप को लाने में हेल्प करता है, ठीक है। ह्यूमन skeleton जो होता है उसमें स्कल होता है, बैकबोन होता है, रिबकेज होता है और टू पेयर ऑफ लिम्स होता है। यहाँ पे हम लोग ह्यूमन skeleton का एक फोटोग्राफ देख लेते हैं। तो देखिए ये वाला जो पोर्शन है ये स्कल है, ये वाला जो बीच में आ रहा है ये रिबकेज है, ये दोनों अप फोर लिम्स है और ये दोनों जो नीचे वाला पैर का इलाका है इसको हम लोग लोअर लिम्स कहते हैं। स्कल का क्या फंक्शन है? तो स्कल जो है वो एक हेलमेट की तरह काम आता है और हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करके रखता है। फोर लिम्स मतलब जो हाथ, दोनों हाथ हैं हमारे, वो हम लोग को डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो ऑब्जेक्ट्स हैं उसको उठाने में हेल्प करते हैं। फिर आता है रिब केज जो कि हमारे हार्ट और लंग्स को प्रोटेक्ट करके रखता है। फिर लोअर लिम्स मतलब जो पैर है हमारे दो, वो हम लोगों को मूवमेंट मतलब इधर उधर जाने में, हिलने डुलने में हेल्प करते हैं। अब skeleton क्या होता है? जो हमारा फ्रेमवर्क है जो कि बोन्स की हेल्प से बन रहा है हमारे बॉडी में, उसी को हम लोग skeleton के नाम से कह, कह, जानते हैं। बोन्स जो होते हैं वो मिनरल से बने हुए होते हैं, जो कि कैल्शियम और फॉस्फोरस उसमें मेनली देखने को मिलते हैं। कैल्शियम और फॉस्फोरस हमारे बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। अब हमारे बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बोन्स होते हैं। कुछ बोन्स शॉर्ट हो सकते हैं, लॉन्ग हो सकते हैं, फ्लैट हो सकते हैं या इरेगुलर हो सकते हैं। जो जो थाई बोन है हमारा, वो लॉन्ग बोन्स का एक एग्जाम्पल है। शॉर्ट बोन्स में हम लोग रिस्ट बोन को ले सकते हैं, फ्लैट बोन में हम लोग ब्रेस्ट बोन या फिर रिब केज या और इरेगुलर में हम लोग बैक बोन और स्पाइन बोल सकते हैं। अब आता है स्मॉलेस्ट बोन जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट है वो स्टिरप है, जो कि हमारे ईयर में प्रेजेंट होता है। ओके, उसके बाद फिर आता है स्कल। तो स्कल जो है हमारा वो हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करके रखता है। ये एक हॉलो राउंड स्ट्रक्चर होता है जो कि हमारे हेड वाले एरिया में प्रेजेंट होता है। यहीं पर हमारा ब्रेन रहता है और ये स्कल उसको प्रोटेक्ट करके रखता है। अब देखिए स्कल जो है हमारा वो 22 बोन्स से बना हुआ होता है, जिसमें से 8 बोन्स जो होते हैं वो स्कल बनाते हैं और 14 बोन्स जो होते हैं वो फेस बनाते हैं। अब क्या फंक्शन है स्कल का हम लोग वो भी देख लेते हैं। स्कल जो है हमारा वो कवर करके रखता है और प्रोटेक्ट करके रखता है हमारे ब्रेन को, हमारे जो फेस है उसको एक डेफिनाइट शेप देता है और हमारा जो टिथ है जो कि अपर और लोअर जॉ में प्रेजेंट है उसको सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है। अब बताया जा रहा है जो टिथ है हमारा वो हमारे skeletal system का तो एक पार्ट है, लेकिन हम लोग उसे बोन्स की तरह काउंट नहीं करते, ठीक है। हमारा जो हार्डेस्ट सब्सटेंस है जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट है वो इनेमल है, जो कि हमारे दांतों के ऊपर वाले पोर्शन में प्रेजेंट होता है।
अब बताया जा रहा है कि जितना भी बोन्स हमारे स्कल में प्रेजेंट होता है वो सारा का सारा फिक्स्ड है और उसको मूव नहीं किया जा सकता है, लेकिन जो लोअर जॉ है वो मूवेबल है। मतलब ये वाला जो एरिया है सिर्फ और सिर्फ ये वाला मूवेबल है। जब हम लोग खाते हैं या बोलते हैं तो हमारा जो लोअर वाला जॉ है वही हिलता है, मतलब ऊपर वाला जो जॉ है या फिर ईयर है, आईज है, वो सब नहीं हिलते हैं। ओके, फिर आता है बैकबोन। तो बैकबोन जो होता है वो हमारे बॉडी के एक्सट्रीम बैक में प्रेजेंट होता है। इसे हम लोग वर्टिब्रल कॉलम या फिर स्पाइन के नाम से भी जाना जाना करते हैं। स्कल जो हमारा होता है वो बैकबोन से डायरेक्टली अटैच्ड होता है। ठीक है, यही है बैकबोन का एक फोटोग्राफ। अब बताया जा रहा है वर्टिब्रल कॉलम, मतलब हम लोग हम आपको बताए थे ना कि बैकबोन को ही वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं। तो वर्टिब्रल कॉलम जो होता है वो बोन से बना हुआ एक स्ट्रक्चर होता है जिसमें थर्टी थ्री स्मॉल बोन्स होते हैं। ये जो छोटे छोटे बोन्स है ना, ये थर्टी थ्री होते हैं टोटल इन नंबर। अब बताया जा रहा है वर्टिब्रा, तो ये जो स्मॉल स्मॉल बोन्स है ना, ये जो एक एक है उसको ही वर्टिब्रा कहा जाता है। ठीक है, फंक्शन क्या है बैकबोन का? तो ये हमारे डायरेक्ट ऑर्गन मतलब जो स्पाइनल कॉर्ड है इसके अंदर जो प्रेजेंट होता है उसको प्रोटेक्ट करके रखता है। ठीक है, फिर आता है रिब केज। रिब केज जो है ये केज लाइक स्ट्रक्चर है जो हमारे चेस्ट वाले रीजन में प्रेजेंट होता है। ये जो टोटल मिल बना हुआ होता है twelve curve of thin curved bones, मतलब कर्व टाइप के बारह बोन्स से बना हुआ होता है और वो जो पतले पतले जो कर्व होते हैं है ना, उसी को रिब्स कहते हैं। अब आता है स्टेर्नम। तो ये वाला जो पोर्शन है ना, यहाँ से यहाँ तक, जिससे ये सारे के सारे रिब्स कनेक्टेड है, ये दो को छोड़ के लास्ट वाले दो को छोड़ के उसी को स्टेर्नम कहते हैं। फिर आता है बैकबोन। ये जो एक्सट्रीम बैक में प्रेजेंट है, जो थोड़ा डार्क येलो से है, उसी को हम लोग बैकबोन कहते हैं। और ये जो हमारा रिब्स है इसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है। अब आता है फ्लोटिंग रिब्स। तो जो जो लास्ट पेयर ऑफ रिब्स है जो हमारे स्टेर्नम से कनेक्टेड नहीं है उसी को फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं। जो हमारा रिब केज है वो हमारे हार्ट और लंग्स को प्रोटेक्ट करके रखता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एक्सट्रीम दो लास्ट वाले हैं ये हमारे स्टेर्नम से कनेक्टेड नहीं है, इसी को हम लोग फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं। और ये जो रिब केज है इसी के अंदर हमारा लंग्स प्रेजेंट होता है और इसी इधर ही कहीं साइड पर हमारा हार्ट प्रेजेंट होता है। अब आता है लिम्स। तो ह्यूमन बॉडी में टोटल फोर लिम्स होते हैं, जिसमें जो जो ऊपर वाला दो लिम्स होता है उसको फोर लिम्स का कहते हैं, जिसमें आर्म्स इंक्लूड होते हैं, और जो लोअर लिम्स हो उसमें लेग्स इंक्लूड होते हैं। तो फोर लिम्स में क्या आता है, तो हमारा जो upper part of the arm है, मतलब ये वाला जो हम लोग का पोर्शन है, यहाँ पे सिर्फ एक बोन होता है जिसको ह्यूमेरस के नाम से जाना जाता है। और जो लोअर पार्ट होता है हमारे हाथों का, वहाँ पे दो बोन्स होता है, जिसमें से एक बोन्स को अल्ना कहते हैं और दूसरे को रेडियस कहते हैं। और ये जो ऊपर वाला बोन है और जो नीचे वाला दो बोन है, ये दोनों जिस जगह पे कनेक्ट होता है उसको एल्बो कहते हैं। अब फंक्शन क्या है फोर लिम्स का, तो हम लोग को ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप का जो ऑब्जेक्ट्स है वो उठाने में हेल्प करता है, मतलब लिफ्टिंग में हेल्प आता है बेसिकली। फिर आता है लोअर लिम्स। तो हमारा जो बॉडी का सबसे ज़्यादा जो लार्जेस्ट बोन है वो फेमर है, जिसको हम लोग थाई बोन के नाम से भी जाना करते हैं। और ये हमारे लोअर बोन में ही, सॉरी लोअर लिम्स में ही प्रेजेंट होता है, ठीक है। उसके बाद जो लोअर लिम्स है उसमें भी जो नीचे वाला पोर्शन है उसमें भी दो बोन्स देखने को मिलते हैं, जिसमें जिसमें एक टिबिया है और एक फिब्यूला है, ठीक है। और ये जो नो, जो ऊपर वाला बोन है और जो नीचे वाला दो बोन है वो जिस जगह पे जॉइंट होता है वो नी है। I hope यहाँ तक कि आपको क्लियर हो। अब आता है लोअर लिम्स का फंक्शन। तो लोअर लिम्ब जो है हमारा, जो हमारे दो पैर हैं उनसे हम लोग वॉक कर पाते हैं, मूव कर पाते हैं, और हमारे जो पूरा का पूरा जो बॉडी का वेट है वो भी हमारे बॉडी का यही उठाता है, लोअर लिम्स, ठीक है। अब बताया जा रहा है जो हमारा लॉन्ग बोन्स होता है skeleton का, वो अंदर से एक सॉफ्ट फैटी सब्सटेंस से भरा हुआ होता है जो कि होता है बोन मैरो। और जो हमारा बॉडी में ब्लड से, रेड ब्लड सेल प्रोड्यूस होता है वो यही बोन मैरो के थ्रू ही बनता है। अब नीचे आता है गिडल्स। तो ये एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि हमारे बॉडी में प्रेजेंट होता है। हमारे बॉडी में टोटली दो टाइप के गिडल्स प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से सबसे पहला जो होता है वो शोल्डर का होता है और दूसरा हिप का होता है। जो शोल्डर वाला होता है उसमें कॉलर बोन और शोल्डर ब्लेड प्रेजेंट होता है। ये आप देख सकते हैं, ये कॉलर बोन है और इधर से ये शोल्डर वाला आ रहा है, और ये जो हिप वाला रहता है इसमें थ्री बोन्स होता है, जो कि ये वाला पिक्चर्स में आपको समझ आ सकता है। अब आता है फंक्शन। तो skeleton का फंक्शन क्या है? अगर सपोर्ट के माध्यम से देखा जाए तो हम लोगों को ये जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चरल सपोर्ट है हम लोग का इंटायर बॉडी का, ये प्रोवाइड करता है। प्रोटेक्शन देता है इंटरनल ऑर्गन्स को, जैसे कि हार्ट हुआ, ब्रेन हुआ। आप कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताएं कि हार्ट और ब्रेन ये दोनों चीज़ों को कौन सा जो बॉडी पार्ट है, कौन सा बोन है जो प्रोटेक्ट करके रखता है। फिर मूवमेंट में हेल्प करता है हमारे बॉडी का। फिर हमारे जो स्टोरेज है उसमें से जो है हमारे कैल्शियम और फॉस्फोरस को स्टोर करके रखता है बोन्स में, क्योंकि हमारा बोन्स जो है वो यही दोनों चीज़ों से बना हुआ होता है। फिर blood cell production, bone marrow जो होता है वो हम लोग को रेड ब्लड सेल बनाने में हेल्प करता है। अच्छा, आप लोगों ने कभी सोचा है कि डॉक्टर हमें हमेशा कैल्शियम खाने को कहते हैं हमारे डाइट में, ऐसा क्यों? वो ऐसा इसीलिए बोलते हैं क्योंकि हमारा जो बोन्स है वो हमें वो कैल्शियम से बना हुआ होता है, और जब हम लोग कैल्शियम रिच डाइट खाते हैं तो फिर हमारा जो बोन्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत हो पाता है। इसी वजह से डॉक्टर्स हमें कैल्शियम खाने के लिए एडवाइस करते हैं। अब आता है जॉइंट्स। तो ह्यूमन बॉडी में ऐसा जगह जहाँ पर दो या दो से ज़्यादा बोन्स एक जगह आकर के मिल रहे हो वहाँ पे जॉइंट्स कहलाता है। जॉइंट्स जो है हमारे डिफरेंट बॉडी पार्ट्स का मूवमेंट में हेल्प करता है। बॉय बोन्स जो होते हैं वो एक जगह पे आकर के जॉइंट पे जुड़े हुए होते हैं लिगामेंट के हेल्प से। Okay, the surface of the bone at the joint have a particular type of connective tissue called the cartilage. तो जहाँ पे जो बोन्स जो है वो जॉइंट हो रहे होते हैं वहाँ पे एक कनेक्टिव टिश्यू भी होता है जो उन दोनों को कनेक्ट करके रखता है, उसको कार्टिलेज कहते हैं। कार्टिलेज जो है वो प्रोटेक्ट करके रखता है हमारे बोन्स को जब हम लोगों को चोट लग लग जाता है या फिर कुछ हो जाता है। और हमारा जो बोन्स का जो लाइफ होता है, मतलब वो टूटे ना, ये चीज़ का भी ध्यान हम लोग का कार्टिलेज ही रखता है।
अब जॉइंट्स में भी दो तरह के जॉइंट्स हैं, सबसे पहले मूवेबल और इमूवेबल। तो मूवेबल जॉइंट जो है उसमें साइनोवियल कैविटी प्रेजेंट होता है और यहीं पर इमूवेबल जॉइंट्स में साइनोवियल कैविटी प्रेजेंट नहीं होता है। फिर हमारा जो मूवेबल जॉइंट है उसमें मूवमेंट हो सकता है, लेकिन इमूवेबल जॉइंट्स में मूवमेंट नहीं हो सकता। और इसमें बताया जा रहा है मूवेबल जॉइंट्स में ये सारा का सारा जो हमारा बॉडी का जॉइंट्स है इसको इंक्लूड करता है, लेकिन हमारा जो स्कल वाला एरिया है जिसका बोन्स है उसको इंक्लूड नहीं करता। इमूवेबल जॉइंट सिर्फ और सिर्फ स्कल वाले बोन्स को ही इंक्लूड करता है। अब आता है टाइप्स ऑफ मूवेबल जॉइंट। तो देयर टोटल जो होता है वो मूवेबल जॉइंट का भी चार टाइप है, उसको हम लोग एक एक करके पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले आता है बॉल और socket joint, ball and socket joint. तो इस तरीके का जो जॉइंट होता है उसमें एक बोन होता है जो कि बॉल शेप का होता है और जो दूसरा टाइप का जो बोन होता है वो कप शेप का होता है। और ये जो बॉल शेप वाला होता है वो दूसरे जो कप शेप वाला सॉकेट है उसमें जाकर के फिट हो जाता है। और इस टाइप का जो जॉइंट है उसमें मैक्सिमम मूवमेंट हो सकता है सारे के सारे डायरेक्शन में। इसमें शोल्डर जॉइंट और हिप वाला जॉइंट आता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक कर्व्ड टाइप का है, ये रिंग लाइक का है और इधर से एक बोन्स आकर के इसमें जाकर के जुड़ गया है। तो इस टाइप का जो जॉइंट है उसमें सबसे ज़्यादा मूवमेंट हो सकता है। फिर आता है हिंज जॉइंट। तो ये जैसे हमारे डोर्स में एक हिंज होता है जो हमें आगे पीछे करने में हेल्प करता है, उसी टाइप का ये कुछ ऐसी तरीके का है। तो इस तरीके का जो जॉइंट है वो हम लोगों को बैक मतलब रोटेशन करने में हेल्प नहीं करता है, या फिर वो हम लोगों को आगे बढ़ने में हेल्प करेगा या पीछे मुड़ने में हेल्प करेगा, लेकिन वो रोटेट नहीं हो सकता। यहाँ पर आ जा सकता है एल्बो का जॉइंट और यहाँ पे आ सकता है एंकल का जॉइंट। फिर आता है पाइवट जॉइंट। तो जो पाइवट जॉइंट है उसमें हमें बेसिकली साइड मूवमेंट देखने को मिलते हैं। इस टाइप का जो जॉइंट है वो हमारे नेक के जगह पर प्रेजेंट होता है। ये वाला जो जॉइंट है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे पाइवट जॉइंट होता है। ये स्कल के जो नीचे वाला यहाँ से यहाँ तक यहाँ पाइवट जॉइंट है। फिर आता है ग्लाइडिंग जॉइंट। इस टाइप का जो जॉइंट होता है उसमें सर्कुलर डायरेक्शन में मूवमेंट नहीं हो सकता है और इस टाइप का जो जॉइंट है वो सबसे ज़्यादा कम मूव कर सकता है। ये जो जॉइंट है वो हमारे बोन्स में देखने को मिलता है जो कि वर्टिब्रल कॉलम में प्रेजेंट होते हैं। फिर आता है मसल्स। तो बताया जा रहा है कि ह्यूमन बॉडी जो होता है वहाँ पे बहुत सारे सॉफ्ट टाइप्स के टिश्यू प्रेजेंट होते हैं और हमारे बॉडी में टोटल 600 टाइप्स की मसल्स प्रेजेंट है। ठीक है, अब कैसे कैसे मसल्स है वो पढ़ लेते हैं। तो मसल्स को भी दो कैटेगरी में बांटा जा सकता है, सबसे पहले वॉलेंट्री और फिर इनवॉलेंट्री। तो जो इनवॉलेंट्री है उसको भी आगे चल के दो तरीके से बांटा जा सकता है, पहला स्मूथ और दूसरा फिर कार्डिक मसल्स। अब मसल्स में वॉलेंट्री जो है वहाँ पर मसल्स आ सकता है आर्म्स का, लेग्स का, हैंड्स का, फीट का। इनवॉलेंट्री में स्मूथ और कार्डिक अलग अलग हो जाते हैं। उसके बाद फिर अब हम लोग सबके बारे में अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो वॉलेंट्री मसल्स जो होते हैं वैसा मसल्स है जिसका जो मूवमेंट है वो हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। The skeletal muscle present in the arms, legs, hands and feet are examples of voluntary muscles. तो मतलब बताया जा रहा है चाहे वो मसल्स आर्म्स का हो या फिर लेग्स का, हैंड्स का, फीट का, ये सारा वॉलेंट्री मसल्स है। तो वॉलेंट्री मसल्स में हम लोग को समझना सिर्फ इतना ही है कि जो भी एक्शन हमारे बॉडी में हो रहा है, मसल्स जो भी मूव कर रहे हैं, वो जब हमारे इच्छा के अनुसार से हो रहे हैं तो वो वॉलेंट्री मसल्स है। तो अब आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आप बताइए कि जो आईज है वो जो ब्लिंक करती है वो वॉलेंट्री मसल्स है या इनवॉलेंट्री मसल्स है। इसका क्वेश्चन का जवाब आप ये वाले इनवॉलेंट्री मसल्स को पढ़ के ज़्यादा अच्छे से दे सकते हो। तो इनवॉलेंट्री मसल्स जो है उसमें उस टाइप के मसल्स इंक्लूड हो सकते हैं जिनका मूवमेंट जो है हमारे द्वारा कंट्रोल नहीं किया जा रहा है, वो अपने आप ही काम कर रहे हैं। जैसे अगर हम लोग सांस ले रहे हैं तो हम लोग तो बार बार सोच नहीं रहे हैं कि हम लोगों को सांस लेना है, वो तो ऑटोमेटिकली हो रहा है। तो ऐसा काम जो कि ऑटोमेटिकली हो रहा है, जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं है, उनको इनवॉलेंट्री में रखा जाता है और वैसा काम जो कि हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं वो वॉलेंट्री में आता है। तो अब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि जो हमारा आँख ब्लिंक हो रहा है वो इनवॉलेंट्री मसल्स है या वॉलेंट्री है। अब इनवॉलेंट्री में भी आगे चल के मैंने बताया था आपको कि दो तरीके से डिवाइड हो जाएगा। तो सबसे पहला यहाँ पे आ रहा है स्मूथ मसल। तो ये जो है हमारे इंटरनल ऑर्गन्स में प्रेजेंट होता है, जैसे स्टोमक का जो मसल्स है या इंटेस्टाइन का जो मसल्स है वहाँ पे हम लोगों को स्मूथ मसल्स देखने को मिलते हैं। फिर आता है कार्डिक मसल। तो जो कार्डिक मसल है वो हमारे इंटरनल बॉडी पार्ट्स में प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि ये वॉल्स ऑफ हार्ट में प्रेजेंट होते हैं। और जो ये मसल्स है ये हम लोगों को हर समय जो पंपिंग होता है ब्लड का उसमें हेल्प करते हैं। अब बताया जा रहा है care of bones and muscle. तो यहाँ पर है skeletal system जो होता है वो हमारे बॉडी को एक बेसिक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है और इसी वजह से हम लोगों को इसका केयर करना चाहिए। अगर हम लोग इसका केयर नहीं करेंगे तो हो सकता है कि हमारे बॉडी में कुछ आ, कोई हड्डी बढ़ जाए या कुछ प्रॉब्लम हो या कोई हड्डी उतना स्ट्रांग ना हो पाए। तो हम लोगों को स्ट्रांग बनाने के लिए क्या करना चाहिए? तो हम लोगों को ऐसा खाना चाहिए खाना चाहिए जिसमें कैल्शियम रिच हो, जैसे कि मिल्क खाना चाहिए, बनाना खाना चाहिए, क्योंकि जब हमारे बॉडी में कैल्शियम का इंटेक होगा तो हमारा जो बॉडी का मैकेनिज्म है उस कैल्शियम को यूटिलाइज करेगा और हमारे बोन्स को जो है वो स्ट्रांग बनाएगा। हम लोगों को रेगुलर एक्सरसाइज करना चाहिए जिसके कारण जो हमारा बोन है वो स्ट्रांग रहे, ठीक है, जो जॉइंट्स है वो लुब्रिकेंट रहे, मतलब उसको मूव करने में हेल्प हो। हम लोगों को हमेशा राइट पोस्चर में बैठना चाहिए, ऐसा नहीं बैठना चाहिए कि हमें एकदम सोए ही हुए हैं दिन भर। हम लोग को हमेशा सीधा बैठना चाहिए और हमारे बैक को स्ट्रेट करना चाहिए जिसकी वजह से हमारा जो बैकबोन है वो सीधा रहेगा। हम लोगों को हमेशा जो अपना नेक है, चाहे पढ़ते हुए हो या कुछ करते हुए हो, ज़्यादा नहीं नीचे झुकाना चाहिए। तो यहाँ पर दो फोटोग्राफ दिया हुआ है, एक में यहाँ पे दिखाया गया है कि एक आदमी है जो कि एकदम पूरा बेंड है और दूसरा में यहाँ दिखाया गया है कि आदमी सीधा बैठा है। तो हम लोगों को हमेशा इस तरीके से बैठना चाहिए, ना कि इस तरीके का, क्योंकि इस तरीके से बैठने से हमारा जो पूरा बॉडी का बैकबोन है वो तिरछा हो जाता है, फिर हमारा पोस्चर भी सही नहीं होता। पर इस जगह पे हम लोग सीधे बैठे हैं तो हमारा मैकेनिज्म ठीक से काम करता है। अब बताया जा रहा है एक्सरसाइज। तो हम लोगों को हमेशा रेगुलरली एक्सरसाइज करते रहना चाहिए ताकि हमारा जो सर्कुलेशन है ब्लड का हमारे बॉडी में वो एकदम कॉन्टीन्यूसली अच्छे से हो। हम लोगों को योगा करना चाहिए, रनिंग करना चाहिए, जंपिंग करना चाहिए और कुछ कुछ और तरीके के काम करते रहना चाहिए ताकि हम लोग फिट रह पाए। बेनिफिट क्या है एक्सरसाइज करने का? हमारा जो ब्लड है वो कंटिन्यूसली अच्छे तरीके से पंप हो पाता है, एक्स्ट्रा फैट जो होता है हमारे बॉडी का वो बर्न होता है और हम लोग स्लिम रहते हैं और स्मार्ट भी दिखते हैं। हमारा जो अनवांटेड वेस्ट मटेरियल है हमारे बॉडी से वो स्वेट के थ्रू निकल आता है और हमारा स्किन जो है वो ग्लो करता है, हमारा फिजिकल स्ट्रेंथ भी इससे बढ़ता है। तो यही था ये chapter, chapter 2। I hope कि ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल हो। आपको अगर किसी भी और चैप्टर का वीडियो चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you for watching.